Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो इस वीडियो में जो यूपीएल की जो न्यूज़ निकल कर आ रही है कि जो उनका एक प्लांट है वहाँ पर आज कल रात को वहाँ पर आग लग गई थी, तो उसके बारे में हम जानेंगे और ये भी जानेंगे कि अब यूपीएल में आपको गिरावट देखने को मिलेगी या फिर यूपीएल का शेयर यहाँ से वापस से भागेगा। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपको रोज इसी तरीके की अपडेट चाहिए तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रोज़ ये सारी अपडेट्स हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर जो यूपीएल है उसने एक्सचेंज को बताया है, वही लेटर मैं आपके सामने यहाँ पर पेश कर रहा हूँ। अब देखिए, उन्होंने ऐसा बोला है कि कल रात को लगभग डेढ़ बजे के लगभग उनके एक प्लांट पर आग लग गई थी, जिसके अंदर उन्होंने ऐसा भी बोला है कि वो प्लांट पाँच फरवरी मतलब पाँच फरवरी मतलब लगभग तीन हफ्तों से बंद पड़ा हुआ था। और उनका ऐसा भी कहना है कि वहां पर उनका कोई भी केमिकल रिएक्शन प्रोग्रेस में नहीं था और जो केमिकल थे कोई गैस लीक वगैरह कुछ भी नहीं हुआ था। देखिए, एक तो उन्होंने ऐसा बोला ही है। अब उन्होंने ऐसा भी बोला है कि fire may have been caused due to fire explosion in the solvent which have been caused, मतलब उनका बाई चांस शॉर्ट सर्किट हो गया होगा तो कोई सॉल्वेंट पड़ा हुआ होगा, तो सॉल्वेंट और शॉर्ट सर्किट मिल गया होगा तो उसकी वजह से वहां पर फायर हो गया होगा। लेकिन अगर यहाँ पर कंपनी के देखा जाए तो कंपनी ने ऐसा बोला है कि दो टू फैटेलिटीज, मतलब वहां पर दो लोगों की मौत भी हो गई है और जो पांच वर्कर्स वहां पे काम करते थे वो मिल भी नहीं रहे हैं। और जो उनके जितने भी वर्कर्स थे उसमें से छब्बीस वर्कर्स इंजर्ड हो गए हैं और कंपनी ने ऐसा बोला है कि पंद्रह तो डिस्चार्ज भी हो गए, मतलब पंद्रह ठीक हो गए हैं और ग्यारह अभी हॉस्पिटल में ही हैं। और उन्होंने ऐसा भी बोला है कि वो उनके जितना भी पैसा उनको ठीक होने का लगेगा वो कंपनी खुद देगी और जो भी आगे चल के जो भी ऐसा नहीं होगा ऐसा उन्होंने बोला है। अब देखिए, उन्होंने एक इंटरनल इन्वेस्टिगेशन टीम भी बिठाई है जिसके अंदर वो देखेंगे कि ऐसा क्यों हुआ और ऐसा रीजन क्या हुआ, और ताकि अगली बार उसके रिगार्डिंग वो प्रिकॉशंस ले सके। तो देखिए, यहाँ पर ये छोटी सी बात है, क्योंकि देखिए यहाँ पर केमिकल रिएक्शन वाली ये टीम है, आपको पता होना चाहिए कि यूपीएल एक क्रॉप प्रोटेक्शन केमिकल्स बनाती है, तो यहाँ पर आए दिन होता रहता है। लेकिन इस कंपनी इसके लिए प्रयोग पूरे प्रिकॉशंस ले रही है, तो ये एक बहुत ही बढ़िया बात है। तो मेन बात क्या है कि कंपनी का कोई नुकसान नहीं हुआ है। तो अगर देखा जाए तो कंपनी का अगर कोई नुकसान नहीं हुआ है तो मैं आपको यही बोलूंगा कि ये एक अच्छी बात है। देखिए, भले ही आग लगी है लेकिन कंपनी का नुकसान नहीं हुआ है, ये एक बहुत ही अच्छी बात है। अब ये देखिए, सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग है ट्वेंटी नाइन का, आपको मिल रहा है सस्ते वैल्यूएशन पर। और देखिए दोस्तों, अभी हेरनबा इंडस्ट्रीज का आईपीओ भी चालू हो गया है। अगर उसके अंदर बम्पर सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता है, अगर एकदम तगड़ा सब्सक्रिप्शन उसमें देखने को मिल जाता है, तो मेरे ख्याल से ये आपको आराम से यहाँ पे दस परसेंट का अपवर्ड मूवमेंट दिखा सकता है। तो इसीलिए हेरनबा इंडस्ट्रीज का जो सब्सक्रिप्शन होगा उसके ऊपर यूपीएल पर आपको अच्छे से निगाह बनाकर रखनी चाहिए।
अब देखिए सेक्टर के प्राइस टू बुक के मुकाबले आपको काफी सस्ता मिल रहा है और अगर आप डिविडेंड की बात करेंगे तो लगभग सेक्टर के बराबर ही इसका डिविडेंड है। मार्केट कैप देखिए 41,239 करोड़ की मार्केट कैप है, एकदम अच्छा वॉलेटाइल स्टॉक है। स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं खुद इसे प्रेफर करता हूं। अब ये देखिए, देखिए पिछले चार साल से अगर आप देखेंगे, पिछले चार साल से लगातार इसका जो रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिला, अब वो देखिए पिछले चार साल से अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी पे नजर डालेंगे तो 2017 से 18 के बाद इसकी प्रॉफिटेबिलिटी गिर गई, लेकिन 18 से 19 के बाद वापस से यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली है। तो देखिए यहाँ पर मेरे ख्याल से इस बार भी कंपनी का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट था वो इस बार भी बढ़िया निकल कर आया था। तो यूपीएल लग रहा है कि जो प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर कम हो गई थी वो रिकवरी अब धीरे धीरे नजर आ रही है। अब ये देखिए ऐसा नहीं कि शेयर के प्राइस में करेक्शन नहीं है, जो प्रॉफिट कंपनी ने यहाँ पे कमाया था तो तब इसका ट्रेड देखिए लगभग जब इसका हाई देखिए 709 का इसका हाई है, मतलब हाई के मुकाबले अगर आप देखोगे तो लगभग 140 से 150 रुपए आपको डिस्काउंट पे मिल रहा है, मतलब अपने हाई से 20% की गिरावट तो इसमें पहले से है ही है। और ये देखिए आज ये न्यूज आई थी बाजार में कि इसके प्लांट में आग लग गई है, ये लगभग नीचे 514 बिक गया था। देखिए 514 के बाद ये तो इसकी क्लोजिंग के ऊपर है, मतलब जो पिछले दिन की क्लोजिंग है उसके ऊपर छब्बीस रुपए का मोमेंटम दिखा है इसने, नीचे इसने लो बना दिया 514 का, मतलब इंट्राडे में वापस से 52 रुपीज, मतलब इसके लो से 10% ये शेयर वापस से ऊपर आ गया था। तो देखिए तो जैसे ये न्यूज़ आई कि मार्केट में कि यूपीएल में, यूपीएल के प्लांट में ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं हुई है, उनको कोई नुकसान नहीं हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर एक अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली। और ये देखिए लगभग पाँच परसेंट ये अपनी पिछली क्लोजिंग के मुकाबले ऊपर बंद हुआ है। अब देखिए दोस्तों अभी रही बात यूपीएल की, देखिए यूपीएल में आपको यही बोलूंगा अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं और हेरनबा इंडस्ट्रीज में मुझे लग रहा है आपको बम्पर सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि उसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो भी ऑन डेट लगभग 16 से 20 परसेंट का निकल कर आ रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि हेरनबा इंडस्ट्रीज में आपको सब्सक्रिप्शन एकदम बम्पर देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए अगर उसमें सब्सक्रिप्शन बम्पर होता है तो आपको यूपीएल का टारगेट मेरे ख्याल से आराम से कम से कम 620 से लेकर 630 का रखना चाहिए। रही बात लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, तो देखिए मैंने आपको यही बोला था कि हेरनबा इंडस्ट्रीज भी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि आजकल जो एग्रो केमिकल्स हैं, जो क्रॉप प्रोटेक्शन के केमिकल्स हैं, उनका यूज बहुत ज़्यादा हो गया है और ऐसे में हर क्रॉप प्रोटेक्शन कंपनी यहाँ पर अच्छा कारोबार करता करती हुई नजर आ रही है। तो इसीलिए लॉन्ग टर्म के लिए ले रखा है, होल्ड करके रखिए, बहुत ही बढ़िया कंपनी है, बने रहिए। अब रही बात शॉर्ट टर्म के लिए, देखिए शॉर्ट टर्म के लिए यही बोलूंगा कि थोड़ा सा प्राइस ओवर वैल्यूएशन है, अगर बाजार गिरता है यहाँ से तो इसमें भी थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल सकती है। तो इसलिए मेरे ख्याल से अगर लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हो, अभी करंट प्राइस पर अगर लेना चाहते हो तो मैं आपको लेने को एडवाइस नहीं करूंगा। कम से कम यहाँ पे 520 या 530 के लेवल के लिए आपको वेट करना चाहिए, फिर इसमें खरीदारी करें, उससे पहले खरीदारी मत करें। देखिए ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि जो मैं बोल रहा हूँ वही आपको करना है। आपको अपनी खुद की एनालिसिस करनी है और अपने financial advisor की एडवाइस लेकर ही आपको अपना काम करना है।
तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि यूपीएल के बारे में मैंने आपको जो बताया वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रोज़ इसी तरीके की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, thank you, have a nice day.